Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो पकौड़े खाना किसे पसंद नहीं होता, लगभग सबको ही बहुत पसंद होते हैं, चाहे वो गोभी के हों, चाहे वो आलू के हों, पालक के हों या प्याज के हों। जो लोग प्याज खाते हैं, लेकिन पकौड़े सबको बहुत पसंद होते हैं। और जब बारिश का मौसम होता है तो सबसे पहले सबके माइंड में यही चीज़ आती है कि क्यों ना पकौड़े बनाए जाएं। बारिश में पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं खाने। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसे ही बहुत ही टेस्टी से, बहुत ही क्रिस्पी से पत्ता गोभी और आलू के पकौड़े, जो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और बनाना बहुत आसान है। बस कुछ कुछ बेसिक चीज़ें ही चाहिए इसके लिए। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इसके लिए किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। तो ये क्रिस्पी से पकौड़े बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले ये ले लिए हैं मैंने आलू। इनको मैंने इस तरीके से ना पतला पतला लंबा लंबा काट लिया है, जिस तरीके से फ्रेंच फ्राइज में कटते हैं ना उस तरीके से। साथ में ये पत्ता गोभी ले लिया, इसको मैंने धोकर काट लिया था। इसके साथ ही ये ले लिया है मैंने डेढ़ चम्मच की करीब, डेढ़ से दो चम्मच की करीब कॉर्नफ्लोर। इससे ना बहुत क्रिस्पी ये बनकर तैयार होते हैं। साथ में थोड़ा सा हरा धनिया, इसके साथ ही हरी मिर्ची, और ये ले लिया है मैंने बेसन। ये सारा यूज़ नहीं होगा, इसमें से दो चम्मच ही यूज़ हो पाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बेसन हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे, तभी ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। इधर देखिए, ये ले लिया है मैंने बाउल और इसमें मैं डाल दूंगी ये आलू। इसके साथ ही ये धनिया, हरी मिर्ची, ये पत्ता गोभी। ये पकौड़े बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। और बारिश का मौसम है तो पकौड़े खाना तो बनता है। इसके साथ ही मैंने डाल दिया है ये कॉर्नफ्लोर और अब जाएगा इसमें बेसन। पहले मैं दो चम्मच ही डालूंगी। और अब जाएंगे इस, इसमें कुछ मसाले। तो ये चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि अभी ये ज़्यादा लग रहे हैं, लेकिन हम इसको जब मिक्स करेंगे ना तो ये कम हो जाएगा। तो अभी मैंने थोड़ा ही डाला है। थोड़ा सा जीरा, इसके साथ ही खुशबू के लिए मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी हींग। और अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज इसमें डाल सकते हैं। और अब ना पहले से हम ऐसे ही मिक्स कर लेंगे हाथों से।
इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी थोड़ा थोड़ा करके पानी। पहले थोड़ा सा हाथ में ले लूंगी इस तरीके से, और ये बिल्कुल तैयार है जैसे हमें चाहिए। इन्हें पाँच मिनट के लिए हम रखकर छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। तो चलिए अब मैं इन्हें छोड़ देती हूँ। इधर इन्हें पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। इससे ना मॉइस्चर भी रिलीज होने लगा है। बहुत पानी मैंने इसमें नहीं डाला है लेकिन फिर भी। तो चलिए अब हम अपने पकौड़े तल लेते हैं। इधर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और ये बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे ये पकौड़े। ऐसा कुछ नहीं है कि इन्हें बहुत इक्वल डालना है, इन्हें इस तरीके से ही ना करके डाल लेना है। ये मैंने डाल दिए हैं इस तरीके से और इनको हमें मीडियम फ्लेम पर बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इन्हें तल लेना है। इन्हें हल्के हाथों से पलट लेंगे। थोड़े से ये सिक चुके हैं दूसरी तरफ से। वापस से इन्हें पलट देंगे हम। इन्हें ना हमें अलट पलट के दोनों तरफ से बहुत ही क्रिस्पी सा तल लेना है। बहुत अच्छे लगते हैं ये पकौड़े। बारिश का मौसम है, बहुत आ, ही टेस्टी ये रेसिपी है, तो बनाना तो बनता है। और बारिश का मौसम है और पकौड़े ना बने तो अलग अलग कुछ लोग मतलब अलग अलग तरीके के पकौड़े लोग बनाना पसंद करते हैं। तो मैंने सोचा कि आपके साथ ये रेसिपी भी शेयर कर दी जाए। तो इधर आप देख सकते हैं कि इनका कलर कितना बढ़िया आ चुका है। मैंने इन्हें अलट पलट कर बहुत अच्छे से सेक लिया है दोनों तरफ से और ये एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हैं। इन्हें निकाल लूँगी प्लेट में और बाकी के जो बचे हुए हैं उन्हें भी मैं डाल दूंगी। पकौड़े मैंने निकाल लिए हैं ये, और बाकी के जो बचे हैं उन्हें मैं डालूंगी। कितना कम मैंने इसमें पानी डाला है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि कितना सारा मॉइस्चर इससे ना निकल चुका है। इधर इन्हें भी मैंने पलट लिया है।
अगर आप इन्हें थोड़ी देर बाद खाने वाले हैं तो इनको ना थोड़ा कम मतलब सेक सकते हैं, उसके बाद दोबारा से फुल फ्लेम पर फ्राई कर सकते हैं, तब भी ये बहुत क्रिस्पी बनते हैं। दोबारा आप इन्हें सेक सकते हैं, लेकिन मुझे तो साथ ही साथ ही खाने हैं तो मैं इस तरीके से इन्हें एक बार में ही सेक कर बना रही हूँ। आप देख सकते हैं कलर बहुत बढ़िया आ चुका है, एकदम परफेक्ट। गैस करते हैं बंद और चलिए चलते हैं अब इन्हें सर्व करने की प्रोसेस में। तो देखिए हमारे सुपर क्रिस्पी सुपर टेस्टी से ये आलू और पत्ता गोभी के पकौड़े बोल सकते हैं, भजिया बोल सकते हैं, बनकर तैयार है। तो है ना बनाना कितना आसान, इसके टेक्सचर से ही आप समझ पा रहे होंगे कि ये कितने क्रिस्पी हैं और खाने में तो यार इतना गजब का टेस्ट होता है, जब ये आप ट्राई करेंगे तभी जान पाएंगे। तो बारिश का मौसम है तो बनाना तो बनता है। तो चलिए वीडियो, और अगर ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे आप सपोर्ट कीजिए, मैं आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।